हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में। दोस्तों आज हम DELED 3rd Semester का हिंदी विषय देखेंगे और दोस्तों यहाँ पर ये है आपका क्लास नंबर 11। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर आज हम देखेंगे अध्याय नंबर 2। तो अध्याय नंबर 1 में हमने देखा था कवियों एवं लेखकों का सामान्य परिचय, जिसके अंतर्गत कवियों का परिचय था। कवियों में कबीरदास, सूरदास, तुलसी, बिहारी, मैथिली शरणगुप्त, अयोध्या सिंह उपाध्याय, हरिऔध, जयशंकर प्रसाद, बालकृष्ण शर्मा नवीन, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, महादेवी वर्मा, रामधारी सिंह दिनकर, गजानंद माधव मुक्तिबोध, गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर कवियों के परिचय में हमने देखा था। और लेखकों के परिचय में मुंशी प्रेमचंद्र, महावीर प्रसाद द्विवेदी, श्री पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी और बाबू गुलाब राय, आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी, डॉक्टर नागेंद्र और डॉक्टर विधा निवास मिश्र। तो दोस्तों इतने लेखकों और कवियों के विषय में हम लोग पढ़ चुके हैं। और दोस्तों आप लोग का कमेंट था कि मैम कितने लेखक कितने कवि को हमें पढ़ना है, तो इस सबसे पहली वीडियो में हमने आपको सिलेबस ही बताया है कि आपके सिलेबस के अंतर्गत क्या-क्या आपको पढ़ना है। तो दोस्तों जिन भी दोस्तों का ये कमेंट है या जिन भी दोस्तों के मन में ये संशय है वो फर्स्ट वीडियो ज़रूर देखें और उससे उनका कन्फ्यूजन जो है वो दूर हो जाएगा। और यहाँ पे आज हम देखेंगे अध्याय नंबर 2। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे अध्याय नंबर 2 है श्रुत सामग्री में प्रयुक्त शब्दों, मुहावरों और लोकोक्तियों का प्रसंगानुकूल प्रयोग। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे एक या एक से अधिक वर्णों या अक्षरों के मेल से बने स्वतंत्र तथा सार्थक ध्वनि को क्या कहते हैं, शब्द कहते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या समझना है, शब्द किसे कहते हैं। फिर दूसरे शब्दों में एक या अनेक वर्णों के सार्थक स्वतंत्र ध्वनि समूह को शब्द कहते हैं। क्लियर। अब यहाँ पर देखते हैं शब्दों के भेद। शब्दों के भेद निम्न आधार पर किए जा सकते हैं। पहला क्या है, पहला है आपका व्युत्पत्ति के आधार पर, और दूसरा है इतिहास उत्पत्ति के आधार पर, और तीसरा प्रयोग के आधार पर, और चौथा अर्थ के आधार पर। तो आज दोस्तों हम देखेंगे शब्दों के भेद में व्युत्पत्ति के आधार पर शब्दों के भेद। दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस टॉपिक से आपके इस एग्जाम के लिए तो ये इंपॉर्टेंट है ही, साथ ही आपके टेट सुपर टेट में इस टॉपिक से क्वेश्चन एक नंबर के जरूर आते हैं। तो ये एक नंबर आज आप अभी से ही पक्का कर लीजिए अपना। चलिए देखते हैं व्युत्पत्ति के आधार पर शब्दों के भेद क्या हैं।
व्युत्पत्ति के आधार पर शब्द को निम्न तीन भागों में विभक्त किया गया है। पहला यौगिक। अब यौगिक किसे कहते हैं हम देखते हैं। यौगिक का अर्थ है जोड़ने, अर्थात दो या दो से अधिक सार्थक शब्दों से मिलकर बना हुआ शब्द। क्लियर? यौगिक का क्या मतलब होता है? यौगिक किससे बना? योग से बना। योग का मतलब होता है जोड़ना, और दो या दो से अधिक सार्थक शब्दों के मिलने से जो वर्ड बना वो क्या हुआ? यौगिक हुआ। आगे हम देखेंगे यहाँ पर जैसे है पाठशाला, तो पाठ और शाला मिलकर क्या बना? पाठशाला। दोनों ही पाठ को लर्न करने या पाठ को सीखने की जो शाला होती है उसे पाठशाला कहते हैं। जो शब्द कई सार्थक शब्दों के मेल से बने हो वो यौगिक कहलाते हैं। क्लियर? यहाँ पर उदाहरण देखेंगे तो क्लियर हो जाएगा आपका। उदाहरण आपका पहला है देव आलय, यानी कि देवालय। यहाँ पे देखेंगे देवालय आपका देव और आलय दोनों ही सार्थक शब्द हैं, देव आलय। क्लियर? देव का आलय मतलब होता है घर। और इसी तरह से अगर हम देखें राजपुरुष, राजपुरुष दोनों ही सार्थक शब्द हैं। हिमालय, हिमधन आलय। क्लियर? हिम मतलब होता है बर्फ, आलय मतलब यहाँ पर हमने देखा घर, तो इस तरह से बर्फ जहाँ पे ज़्यादा होगी वो क्या है? हिमालय है। और यहाँ पे देखिए देवदूत, देव प्लस दूत यानी कि देव का दूत। और यहाँ पर देखिए नीलकंठ, नील नीला और कंठ। क्लियर? तो यहाँ पर आप देखेंगे ये क्या है आपका? ये आपका यौगिक है। क्लियर? यौगिक में दो आपस में शब्द जो जुड़ेंगे वो सार्थक अर्थ प्रकट करेंगे, आपको यही ध्यान रखना है। क्लियर? अब हम चलते हैं यौगिक के बाद दूसरा नंबर आपका आता है शब्द के भेद में, यहाँ पे रूढ़। वे शब्द जो वर्णों के योग से बने हों परंतु खंड करने पर कोई अर्थ ना निकले, रूढ़ शब्द कहलाते हैं। क्लियर? जैसे पंकज। अब यहाँ पर देखेंगे पंकज का जब खंड करेंगे तो यहाँ पे इसका दोनों का अर्थ जो है, दोनों के जो दो सब अर्थ बनेंगे वो सही नहीं होंगे। एक तरह से यहाँ पर इनका जो खंड होगा वो खंड सही नहीं होगा। जैसे अगर आप यहाँ नीचे अभी उदाहरण देखेंगे, जो शब्द किन्हीं अन्य शब्दों के योग से ना बने हों और किसी विशेष अर्थ को प्रकट करते हों जिनके टुकड़े का कोई अर्थ नहीं होता है, वे रूढ़ कहलाते हैं। जैसे कल पर, तो यहाँ पर आप देखेंगे जब इसका हम अलग-अलग इसको कर रहे हैं तो इसमें क ल इसका कोई अर्थ नहीं निकल रहा है, जब एक साथ हो रहे हैं तभी अर्थ प्रकट कर रहे हैं। और प र अलग होने पे कोई अर्थ नहीं है, का टुकड़ा करने पर कुछ अर्थ नहीं निकलता, अतः ये क्या है? निरर्थक है। यानी कि जो ऐसे शब्द जो अलग करने पर कोई अर्थ भी नहीं प्रकट करेंगे और वो एक तरह से वो निरर्थक हो जाएँगे, तो वहाँ पे क्या होगा? रूढ़ शब्द होगा। ठीक, यहाँ पे क्या होगा? रूढ़ होगा। यौगिक क्या होते हैं? यौगिक दो अलग अलग सार्थक शब्दों से मिले होते हैं और रूढ़ जो होते हैं वो जो अलग करने पर उनके कोई भी अर्थ उनका नहीं निकलेगा, यानी कि वो निरर्थक रहेंगे। आपको यही दोनों चीज़ों में अंतर रखना है। अब हम चलते हैं यहाँ पे आपका यौगिक हो गया, रूढ़ हो गया। अब हम देखेंगे आपका योग रूढ़। योग रूढ़ क्या होता है दोस्तों? देखिए यहाँ पे ध्यान से, योग रूढ़ शब्दों में उपयुक्त दोनों विशेषताओं का समावेश होता है। यहाँ पर जो यौगिक और रूढ़ में जो भी विशेषताएं थी उन दोनों विशेषताओं का इसमें समावेश होता है। किस तरह से? उन शब्दों का प्रयोग विशिष्ट अर्थ में किया जाता है। अभी आप यहाँ पे उदाहरण देखेंगे दोस्तों तो समझ में आ जाएगा। यहाँ देखिए, जैसे जलज, चक्र, प्राणी और चारपाई आदि वे शब्द हैं जो यौगिक तो हैं किंतु सामान्य अर्थ को ना प्रकट करके किसी विशेष अर्थ को प्रकट करते हैं, वो योग रूढ़ कहलाते हैं। दोस्तों जब हम आगे समास पढ़ेंगे तो उसमें जैसे आपका बहुव्रीहि समास होता है, सेम जो बहुव्रीहि समास के उदाहरण होते हैं वही आपके यहाँ पर योग रूढ़ के उदाहरण हो जाते हैं, क्योंकि योग रूढ़ में भी इसका अलग अर्थ निकलेगा और वही चीज बहुव्रीहि में भी होता है। तो यहाँ पर हम देखेंगे जलज, चक्रपाणि और चारपाई, यहाँ देखिए योग रूढ़ कहलाते हैं। जैसे पंकज, दसानन आदि, पंक धन जय, कीचड़ में उत्पन्न होने वाला। पंकज का क्या अर्थ है? कीचड़ में उत्पन्न होने वाला। यहाँ पे देखिए सामान्य अर्थ में प्रचलित ना होकर कमल के अर्थ में रूढ़ हो गया है। क्लियर? अतः पंकज शब्द योग रूढ़ है। इसी प्रकार दस यानी कि दस और आनंद मतलब मुख, दस आनंद यानी कि रावण, दस और किसी के पास दस मुख नहीं थे ना, तो रावण के पास ही थे, इसलिए ये क्या हो गया? ये आपका कौन सा शब्द बन जाता है? योग रूढ़। क्लियर? योग रूढ़ हम पढ़ रहे हैं जहाँ पे दो शब्द आपस में मिल तो रहे हैं लेकिन उनका अर्थ कुछ अलग हो रहा है। क्लियर? तो यहाँ पे हमने क्या क्या देखा? दसानन और जिसका अर्थ होता है रावण, लंबोदर लंबा है उधर जिसका यानी कि गणेश जी, लंबोदर हम और किसी देवता को नहीं पुकारते हैं। और पाठशाला यानी कि विद्यालय, और किसी को तो हम पाठशाला नहीं बोलते हैं। निशाचर यानी कि राक्षस, तो ये अर्थ में प्रसिद्ध हैं। क्लियर? तो यहाँ पर आपने देखा कि आपका यौगिक, योग, यौगिक के बाद हमने देखा रूढ़ और योग रूढ़। यौगिक में क्या था, दो शब्द आपस में मिल तो रहे हैं लेकिन दोनों को अलग करने पे दोनों सार्थक शब्द में हैं। और रूढ़ में क्या था, रूढ़ में जब दोनों को अलग किया जा रहा तो कोई भी सार्थक शब्द नहीं बन रहा है। और इसी तरह से जब हमने देखा योग रूढ़ में क्या था कि योग रूढ़ में जब हम दो शब्दों को आपस में जोड़ रहे हैं तो उसका कुछ तीसरा अर्थ निकल रहा है। यहाँ पे देखिए पंकज, दशानन और लंबोदर, पाठशाला, निशाचर, ये सब क्या हैं, योग रूढ़ के उदाहरण हैं। तो दोस्तों आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि हमारा ये प्रयास आपको कैसा लगता है। और दोस्तों इस तरह के आप किसी भी गाइड में, जैसे ये तो आपका हो गया कि आपको इस तरह से किसी की परिभाषा पूछेगा तो आपको इस तरह से उदाहरण देके लिखना होगा। और किसी भी हिंदी की बुक में कोई अच्छी नालंदा की बुक हुआ या फिर किसी हिंदी की लूसेंट हुई, उसमें ये सारे शब्द थोड़ा डिटेल में दिए रहते हैं, तो उसके लिए आप और भी बुक का सहारा लीजिए और बाकी हमसे जो हो पाएगा वो हम ज़रूर करेंगे। तो यहाँ पर आपको ये मेरा मतलब यहाँ पे बस समझाना ये था कि आप समझिए यौगिक क्या है, रूढ़ क्या है और योग रूढ़ क्या है। अब मुझे लगता है आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा। तो ये दोस्तों आप ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दिया करिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारे सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो इसी तरह से आप अपनी पढ़ाई जारी रखिए, अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, अपने आसपास सफाई रखिए। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।